यहाँ पर MIUI 13.0.12 का जो mind edition का जो बिल्ड है हमने इंस्टॉल किया है। एंड यहाँ पर इस रोम के साथ जो ढेर सारी कस्टमाइजेशन ऑप्शंस को ऐड किया गया है, जैसे कि यहाँ पर iOS 16 जैसा बैटरी परसेंटेज देने को मिलेगा, प्लस ढेर सारी यहाँ पर जो है कस्टमाइजेशन ऑप्शंस अवेलेबल है। एंड यहाँ पर इस वीडियो के दौरान MIUI 13 mind edition का जो फुल रिव्यू है आपके साथ शेयर करने वाले। यहाँ पर नया features, battery backup, benchmarking, gaming सभी के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये जो बिल्ड है दोस्तों MIUI 13.0.12 stable build के ऊपर बेस कर तैयार किया गया है। एंड्रॉयड वर्जन जो है android 12 है। 5 अगस्त का जो सिक्योरिटी पैच update देने को मिल जाएगा, 2022 का जो है सिक्योरिटी पैच update देने को मिलता है। And MIUI 13 22.9.4 beta build है। एंड कर्नल की अगर बात करें 4.9 नो ग्राफिट ही कर्नल के साथ ये जो बिल्ड है अवेलेबल है। एंड इस रोम के साथ जो आपको काफी बढ़िया परफॉर्मेंस देने को मिल जाएगा। सबसे पहले MIUI 13 mind edition को poco F1 device के ऊपर किस तरह से इंस्टॉल करते हैं, इसका जो इंस्टॉलेशन वीडियो है ऑलरेडी हमने अपलोड किया है। आप सिंपली poco F1 का जो प्लेलिस्ट है वहां पर जाके चेकआउट करके देखो। यहाँ पर android 12 के साथ जो है मॉर्निंग UI का जो सपोर्ट है ऐड किया गया है। पर जो है MIUI dialer application देने को मिलता है। इस रोम के साथ जो बाय डिफॉल्ट जो है प्ले स्टोर अवेलेबल है, आपको अलग से प्ले स्टोर को इंस्टॉल नहीं करना होगा। प्लस यहाँ पर जो है MIUI camera applications को ऐड किया गया है। यहाँ पर जो है HDR photo mode का ऑप्शन है, AI camera का ऑप्शन है, डायनेमिक शॉट्स का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। बाकी यहाँ पर जो है पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन है, नाइट मोड का जो ऑप्शन है अवेलेबल है। यहाँ पर शॉर्ट वीडियो का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, पैनोरामा टाइम लैप्स का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। अगर बात करें पर वीडियो रिकॉर्डिंग के बारे में तो यहाँ पर इस रोम के साथ जो है 4K 60 FPS का जो ऑप्शन है काम कर जाएगा। आप सिंपली इस रोम के साथ 4K 60 FPS में वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। बाकी यहाँ पर प्रो मोड का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, white balance, shutter, ISO, EV ऐसे भी ऑप्शन है। तो यहाँ पर MIUI camera application जो है काम कर जाएगा। बाकी यहाँ पर MIUI 14 का जो विजर्ड्स का जो सपोर्ट है ऐड किया गया है। देखिए पा रहे हो यहाँ पर जो वेदर विजर्ड्स, क्लॉक विजर्ड्स का ऑप्शन है, प्लस एनलार्ज फोल्डर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो यहाँ पर MIUI 13 के ऊपर बेस होने के बाद भी MIUI 14 का जो फीचर्स है ऐड किया गया है। तो पर एनलार्ज फोल्डर व्यू का जो ऑप्शन है काम कर जाएगा। इस तरह से आप जो है यहाँ पर एडिट आइकन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। अलग अलग जो है यहाँ पर जो आइकन है उसे आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है MIUI 14 का जो फीचर्स है ऐड किया गया है, डिफरेंट डिफरेंट विजर्ड्स का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा।
एनीवे अगर बात करें पर कैमरा टू API के साथ जो है यहाँ पर फुल का सपोर्ट, यहाँ पर Google Camera काम कर जाएगा, जीकैम यहाँ पर काम कर जाएगा। हमने यहाँ पर जीकैम गो को इंस्टॉल किया था, portrait mode, photo video mode काम कर जाएगा। रिसेंटली हमने Google Camera 8.8 का जो लेटेस्ट वर्जन है उसका रिव्यू वीडियो शेयर किया है। आप सिंपली Google Camera का जो प्लेलिस्ट है वहां पर जाके चेकआउट करके देख सकते हो। यहाँ पर बात कर लेते हैं पर परफॉर्मेंस के बारे में। हमने यहाँ पर इस रोम के साथ जो कुछ बेंचमार्किंग एप्लीकेशन है उसे रन किया था। यहाँ पर 3D mark के साथ जो है वाइल्ड लाइफ के ऊपर 2240 का स्कोर देने को मिल गया है poco F1 device के साथ। तो यहाँ पर 3D mark का जो स्कोर है काफी बढ़िया है। अगर बात करें पर Geekbench 5 के साथ जो है यहाँ पर सिंगल कोर के साथ 471, मल्टी कोर के साथ जो है 2012 का स्कोर है Geekbench 5.5.1 के साथ, android 12 के साथ, नो ग्रेविटी कर्नेल के साथ। तो यहाँ पर जो एवरेज जो स्कोर है सिंगल कोर का थोड़ा सा ज्यादा है एवरेज से, मल्टी कोर का जो स्कोर है एवरेज से ज्यादा देने को मिलता है। तो यहाँ पर single core plus multi core के साथ जो है एवरेज से ज्यादा इसको देने को मिल गया है इस रोम के साथ। अगर बात करें पर CPU throttling test के बारे में, लगभग 5 मिनट के लिए एजो टेस्ट हमने रन किया था। मैक्स गया है 184, एवरेज है 178, मिनिमम है 165। यहाँ पर 94% का जो है CPU throttle देने को मिल गया है। मैक्स CPU गया है 2.80 गीगाहर्ट्ज़ तक। तो जो परफॉर्मेंस है काफी बढ़िया है। प्लस आपको यहाँ पर गेमिंग के दौरान कोई भी हीटिंग इशू देने को नहीं मिलेगा, प्लस गेमिंग के दौरान जो है कोई भी लैग देने को नहीं मिलेगा। एंड जो रैम मैनेजमेंट है इस रोम के साथ काफी बढ़िया है। यहाँ पर बात कर लेते हैं पर कस्टमाइजेशन के बारे में। तो पर ढेर सारी कस्टमाइजेशन ऑप्शंस को ऐड किया गया है। पर AOSP icon and style को कस्टमाइज कर सकते हो, कंट्रोल सेंटर, लॉन्चर, प्लस पर सेटिंग्स एंड डायलर के साथ भी कस्टमाइजेशन ऑप्शंस को ऐड किया गया है। Plus navigation bar, power menu customization का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो यहाँ पर जो स्टेटस बार कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है, लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर जो है अलग अलग ऑप्शन अवेलेबल है। Fingerprint authentication, vibration, screen off animation को कस्टमाइजेशन करने का ऑप्शन है। प्लस जो वॉल्यूम पैनल है उसे भी कस्टमाइज कर सकते हो। एंड यहाँ पर लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के ऊपर जो है अलग अलग ऑप्शन अवेलेबल है। पर वन प्लस का जो लॉक स्क्रीन उसे आप जो है अप्लाई कर पाओगे। प्लस रैपल एनिमेशन को डिसेबल करने का ऑप्शन है। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन UI देने को मिलेगा। हमने यहाँ पर जो है यहाँ पर जो वन प्लस का जो लॉक स्क्रीन UI हमने जो है एनेबल किया है, देखिए पा रहे हो काफी बढ़िया है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से different different lock screen customization का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। यहाँ पर आइकॉन एंड स्टाइल के ऊपर जो signal icon, battery icon, wifi icon, VoLTE icon, charging animation, यहाँ पर जो है volume panel style and navigation bar का जो स्टाइल उसे भी कस्टमाइज करने का ऑप्शन है। देखिए पर डिफरेंट डिफरेंट वॉल्यूम पैनल को सिलेक्ट कर सकते हो। कुछ इस तरह से आप जो है आईफोन जैसा वॉल्यूम पैनल को सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर अलग अलग वॉल्यूम पैनल का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है।
उसी तरह से यहाँ पर जो है बैटरी आइकन में जाके आप जो है iOS 16 जैसा यहाँ पर जो बैटरी आइकन को एनेबल कर पाओगे। एंड यहाँ पर कंट्रोल सेंटर कस्टमाइजेशन ऑप्शंस को ऐड किया गया है। तो पर बाय डिफॉल्ट कंट्रोल सेंटर के ऊपर जो मोनेंट यूआई जो है एनेबल नहीं रहता है, आपको अलग से जो है मोनेंट यूआई को एनेबल करना होगा। कंट्रोल सेंटर के ऊपर जो मोनेंट यूआई को जो है बाय डिफॉल्ट एनेबल नहीं रहता है। तो इस तरह से अलग अलग कंट्रोल सेंटर स्टाइल को आप सिलेक्ट कर पाओगे एंड कस्टमाइजेशन ऑप्शंस भी अवेलेबल है। एंड लॉन्चर कस्टमाइजेशन की अगर बात करें पर जो ब्लर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, पर अनलॉक एनिमेशन का ऑप्शन है, आइकन शेडो का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, डिसेबल वॉलपेपर जूम का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। तो इस तरह से अलग अलग ऑप्शन है। एंड फोल्डर के ऊपर नंबर ऑफ कॉलम्स का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, फोल्डर ब्लर का जो ऑप्शन है काम कर जाएगा। एंड रिसेंट पैनल के ऊपर जो कस्टमाइजेशन ऑप्शन को ऐड किया गया है। एंड इस तरह से अलग अलग ऑप्शन है। एंड यहाँ पर डिफॉल्ट ऐप्स का ऑप्शन है, सर्च बार आइकन का ऑप्शन है, एक्स्ट्रा रिम का जो ऑप्शन है काम कर जाएगा, इसे भी ऐड किया गया है। यहाँ पर AI settings का ऑप्शन है, गेस्चर सेटिंग्स का ऑप्शन है, इग्नोर एक्सीडेंटल टच का ऑप्शन है एंड ऐसे भी ऑप्शंस को ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स मेनू को सिलेक्ट कर सकते हो। बेसिकली यहाँ पर सेटिंग्स मेनू के ऊपर जो बाय डिफॉल्ट मोनेंट यूआई जो है एनेबल नहीं रहता है, आपको यहाँ पर सेटिंग्स स्टाइल में आके जो है मोनेंट यूआई को एनेबल करना होगा। डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स मेनू के ऊपर यूआई को अप्लाई कर सकते हो। एंड यहाँ पर डायलर के ऊपर भी कस्टमाइज्ड ऑप्शंस को ऐड किया गया है, मैक्सिमम ब्राइटनेस का ऑप्शन है, नाइट लाइट का ऑप्शन है, प्लस यहाँ पर जो है इनकमिंग कॉल को जो है फुल स्क्रीन में कर सकते हो। एंड इस तरह से सभी जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, ढेर सारी ऑप्शन इस रोम के साथ अवेलेबल है। आप डेफिनेटली खुद से इस रोम को ट्राई करके देखो। इस रोम का जो डाउनलोड लिंक रहेगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पर जाकर इस रोम को डाउनलोड कर सकते हो। प्लस यहाँ पर जो सिस्टम एप्लीकेशन है उसे यहाँ पर अनइंस्टॉल और डिसेबल करने का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। अगर बात करें यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन से, यहाँ पर फेस अनलॉक एंड फिंगरप्रिंट का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, बहुत ही फास्ट आपका जो डिवाइस आप अनलॉक कर सकते हो। पर फिंगरप्रिंट सेंसर काम कर जाएगा, पर वॉल्टी काम कर रहा है, वाईफाई भी काम कर जाएगा, देख सकते हो। पर फेस अनलॉक काम कर रहा है। एंड यहाँ पर WiFi, Bluetooth, hotspot, mobile data almost सभी जो ऑप्शन है काम कर जाएगा। एंड यहाँ पर होम स्क्रीन के ऊपर जो है एनिमेशन स्पीड को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, डिसेबल ऑल एनिमेशन का ऑप्शन यहाँ पर गेस्चर्स का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर होम स्क्रीन के ऊपर जो ढेर सारी कस्टमाइजेशन ऑप्शंस अवेलेबल है। यहाँ पर अनलॉक एनिमेशन को जो है एनेबल कर पाओगे। पर double tap to screen lock का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। यहाँ पर जो है राउंडेड विजेट्स का ऑप्शन है, फोल्डर ब्लर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर जो ग्लोबल आइकन एनिमेशन का ऑप्शन है, हाइट ऐप आइकन का ऑप्शन है, पर राउंडेड सुपर आइकन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। प्लस रिसेंट पैनल के ऊपर भी कस्टमाइजेशन ऑप्शन जो है काम कर जाएगा। अगर बात करें पर बैटरी बैकअप के बारे में तो पर सेव बैटरी, परफॉर्मेंस मोड का ऑप्शन पर बैलेंस मोड का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। बाकी यहाँ पर जो चार्जिंग स्पीड, ऑप्टिमाइज चार्जिंग का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। इस रोम के साथ जो लगभग आपको यहाँ पर 6 आवर से 7 आवर के आसपास जो है पर बैटरी बैकअप देने को मिलता है। यहाँ पर जो बैटरी बैकअप है डिपेंड करते हैं आप कौन कौन से एप्लीकेशन यूज करते हो। यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स के ऊपर जो है मेमोरी एक्सटेंशन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, पर वर्चुअल रैम का जो ऑप्शन है काम कर जाएगा। प्लस यहाँ पर क्लियर स्पीकर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद स्पीकर में जो भी डस्ट आएगा ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाएगा, इसे भी ऐड किया गया है। बाकी यहाँ पर जो है LED light का ऑप्शन है, गेस्चर शॉर्टकट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर स्पेशल फीचर का जो ऑप्शन है काम कर जाएगा। यहाँ पर साइड बार कॉन्वर्सेशन बबल का ऑप्शन है, क्विक रिप्लाई फ्लोटिंग विंडो का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। अगर बात करें पर गेम टर्बो मोड के बारे में, यहाँ पर इस रोम के साथ जो गेम टर्बो मोड भी काम कर जाएगा। पर वॉइस चेंजर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। प्लस यहाँ पर balance mode and performance mode का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो यहाँ पर गेम टर्बो मोड काम कर रहा है। एंड यहाँ पर इस रोम के साथ जो वीडियो टूल बॉक्स भी काम कर जाएगा। तो ये जो रोम है दोस्तों Redmi Note 10 Pro से पोर्ट किया गया है poco F1 device के लिए। एंड इस रोम को इंस्टॉल करने के दौरान जो है क्लीन फ्लश करना होगा। प्लस जो है इस रोम के साथ जो है नॉच को हाइड करने के लिए आपको डेवलपर सेटिंग से एनेबल करना होगा। प्लस डुअल सर्च बार का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। प्लस वॉल्यूम पैनल के साथ भी कुछ इस तरह से यहाँ पर जो है यहाँ पर मॉर्निंग यूआई का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। तब डेफिनेटली MIUI 13 mind edition को ट्राई करके देखो आपके डिवाइस के ऊपर। Thank you very much for watching this video. Have a nice day. Bye bye.